प्यारे बच्चों, डेफिनिट आर्टिकल द में स्पेसिफिक रूल, लास्ट वीडियो मैंने स्पेसिफिक रूल फर्स्ट बताया था, अब आपको हम स्पेसिफिक रूल सेकंड बताएंगे, जिनमें हमारी पांच बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। और पांच बिंदु ए और पांच बिंदु पूर्व वाले में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, अभी और भी है, इसको अगले वीडियो में हम देंगे, लेकिन ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर परीक्षाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, चाहे वो यूपी टेट हो, चाहे सुपर टेट हो, चाहे आप इंटरमीडिएट सिंटेक्स की बात करते हो, मतलब जो, जो भी हो, मतलब हर कंपटीशन स्तर के और होम एग्जामिनेशन परीक्षा में हर परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। सबसे पहले ये ध्यान रख बिंदुवार है कि कंपैरेटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री में समानांतर बढ़ोतरी गिरावट दर्शाने में द का प्रयोग होता है। कंपैरेटिव डिग्री, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एडजेक्टिव की तीन डिग्री होती हैं, पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव। उसी तरह एडवर्ब की भी तीन डिग्रियां होती हैं, पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री। तो इसमें जो बताएगा कंपैरेटिव डिग्री, ये एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री नहीं होगी, ध्यान रखिएगा, ये एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री नहीं होगी, ये एडवर्ब की कंपैरेटिव डिग्री होगी। एडवर्ब की ध्यान रखिएगा, मान लीजिए कोई पूछ लिया जाए कि एडजेक्टिव का एडवर्ब है तो आप एडजेक्टिव लगा दीजिए, गलत हो जाएगा। एडवर्ब की कंपैरेटिव डिग्री, एडवर्ब की कंपैरेटिव डिग्री है, ध्यान रखिएगा कि जब कंपैरेटिव डिग्री में समानांतर बढ़ोतरी या गिरावट होती है तो उनको दर्शाने के लिए द का प्रयोग होता है। होता क्या है, इसमें दो क्लाज होते हैं, इसमें दो क्लाज होते हैं और दो क्लाज जो होते हैं, दोनों क्लाज में कंपैरेटिव डिग्री लगी होती है और वो भी कंपैरेटिव डिग्री एडवर्ब का काम करती है, ध्यान रखिएगा, एडवर्ब का काम करती है और दोनों के पूर्व द का प्रयोग होता है। जैसे, जैसे देखिए, जैसे सेंटेंस देखिए, the higher you go, the higher you go, you go, comma लग गया, द कूलर यू फील, भूगोल का नियम है, भूगोल के सिद्धांत है। द हायर यू गो, देखिए ये हायर लिखा है, हायर, ये कूलर लिखा है, डिग्री कौन सी है, कंपैरेटिव डिग्री है, कंपैरेटिव डिग्री है किसकी, एडवर्ब की, किसकी, एडजेक्टिव की नहीं, एडवर्ब की, और एडवर्ब की कंपैरेटिव डिग्री है और इसके पहले जब समानांतर बढ़ोतरी या घटोतरी होती है या गिरावट होती है तो कंपैरेटिव डिग्री के दोनों क्लास के पूर्व क्या करते हैं हम, द का प्रयोग करते हैं। देखिए the higher you go, the cooler you feel, the का प्रयोग करते हैं। जैसे एक और समझ लीजिए, the more he gets, the more he gets, The more he wants, the more he wants, जितना अधिक वह पाता है, जितना अधिक वह पाता है उतना अधिक वह चाहता है। The more, देखिए द लगा है, ये भी कंपैरेटिव डिग्री है। अब कंपैरेटिव डिग्री होने के कारण यहाँ पर द लगा हुआ है, समानांतर बढ़ोतरी घटोतरी होने के सेंस में द का प्रयोग होता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है कि जब कंपैरेटिव डिग्री में समानांतर बढ़ोतरी या गिरावट दर्ज की जाती है, देखा जाता है, तो कंपैरेटिव डिग्री के पूर्व द का प्रयोग करते हैं। देखिए ये कंपैरेटिव डिग्री है, एडवर्ब की कंपैरेटिव डिग्री है, इसलिए द लगा है। ये भी कंपैरेटिव डिग्री है एडवर्ब की, द लगा है। देखिए मोर में, मोर के पूर्व द लगा है, मोर के पूर्व द लगा है, दो क्लाज हैं, इतना एक क्लाज हो गया, इतना एक क्लाज हो गया और इतना एक क्लाज हो गया, दो क्लाज, दोनों क्लाज के पूर्व हम द का प्रयोग करते हैं कंपैरेटिव डिग्री में। दूसरा, दूसरा बिंदु क्या है कि जब कॉमन नाउन को, जब कॉमन नाउन को एब्स्ट्रैक्ट नाउन के रूप में प्रदर्शित करना हो तो कॉमन नाउन के पूर्व द का प्रयोग करते हैं। जैसे जब कॉमन नाउन को एब्स्ट्रैक्ट नाउन के रूप में प्रदर्शित करना हो तो कॉमन नाउन के पूर्व हम द का प्रयोग करते हैं। जैसे, जैसे देखिए, जैसे क्या है, फादर, मदर, फ्रेंड, ब्रदर। हमने क्या बताया आपको नियम, दूसरा नियम बताए हैं, जब किसी कॉमन नाउन को एब्स्ट्रैक्ट नाउन के रूप में बताना हो तो हम क्या करते हैं, तो कॉमन नाउन के पूर्व द का प्रयोग करते हैं। जैसे ये सब कॉमन नाउन आपके सामने है तो इसके पूर्व हम द लगाएंगे, लेकिन एक साथ और लगाएंगे, the father in him, the mother in her, the friend in me, the brother in him. जैसा भी हो सेंटेंस ऐसा है। तो जब किसी कॉमन नाउन को एब्स्ट्रैक्ट नाउन के रूप में बदला जाता है तो द का प्रयोग होता है, द का प्रयोग करते हैं। इसका मतलब समझ लीजिए क्या होगा, the father in him का मतलब, इसका मतलब यह हुआ कि उसके अंदर छिपे हुए पिता के गुण। वैसे लिखेंगे तो फादर मीन्स पिता होता है, मदर मीन्स माता है, आपके पिता है, आपकी माता है, फ्रेंड आपका है, भाई है, कोई भी हो सकता है। लेकिन जब द लिखा, the father in him, The mother in her, the friend in me, the brother in him का मतलब यह होता है कि उसके अंदर, उसके अंदर छिपे हुए पिता के गुण, गुण को दिखाना शुरू करता है, इसलिए यहाँ पर द फादर एब्स्ट्रैक्ट नाउन का काम करेगा। दूसरा देखिए, उसके अंदर स्त्री है, फीमेल है, फेमिनिन जेंडर में है, हर, उसके अंदर माता का गुण, मेरे अंदर मित्र का गुण, फ्रेंड मीन्स मित्र, उसके अंदर भाई का गुण। इसका मतलब ऐसे समझिए कि when I took the baby, जब मैंने बच्चे को उठाया, the father in me aroused, तो मेरे अंदर पिता के भाव उत्पन्न हो गए। तो फादर के पूर्व द लगा, the father in him का मतलब होता है, the father in him का मतलब होता है उसके अंदर छिपे हुए पिता के गुण, उसके अंदर छिपे हुए माता के गुण, मेरे अंदर छिपे हुए मित्र के गुण, उस, उसके अंदर छिपे हुए भाई के गुण। इस तरह जब किसी कॉमन नाउन को एब्स्ट्रैक्ट नाउन के रूप में बदला जाता है, बताया जाता है, इंगित किया जाता है, प्रदर्शित किया जाता है, तो उसके पूर्व हम दा का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखिए, नेक्स्ट क्या है, surname plural. Surname, surname का मतलब ये होता है, सरनेम का मतलब है जैसे कि कोई जाति ऐसी है जो मिश्रा है, कोई पांडे है, कोई मौर्य है, कोई सिंह है, तो जैसे जिस जात के लोग होते हैं सरनेम, सरनेम के पूर्व हम दा का प्रयोग करते हैं। जैसे सरनेम, सरनेम के पूर्व हम दा का प्रयोग करते हैं। जैसे लिखेंगे the Guptas, the Guptas, the Pandays, the Mishras. इसका यह मतलब हुआ कि जो सरनेम है, सरनेम्स के, सरनेम के पूर्व दा का प्रयोग होता है, वो भी प्लूरल में लिखा गया, गुप्ताज, पांडेज, मिश्राज। इसका यह मतलब हुआ, दा गुप्ताज का मतलब हुआ गुप्ता जी, गुप्ता जी की पत्नी और गुप्ता जी के बच्चे। दा पांडेज का मतलब हुआ पांडे जी स्वयं, उनकी पत्नी और उनके बच्चे। दा मिश्राज का मतलब मिश्रा जी स्वयं अपने, उनकी पत्नी और उनके बच्चे। इसलिए ये सरनेम्स के पूर्व हम दा का प्रयोग करते हैं। सरनेम्स के पूर्व हम दा का प्रयोग करते हैं। ये डेफिनेट आर्टिकल दा के स्पेशल रूल में आता है। नेक्स्ट देखिए, कुछ राज्य और देश ऐसे हैं जहां पर हम दा का प्रयोग करते हैं। कुछ देश और राज्य ऐसे हैं जहां पर हम दा का प्रयोग करते हैं। जैसे जैसे ये होता है कि जितने भी प्रॉपर नाउन होते हैं उन प्रॉपर नाउन के पूर्व द का प्रयोग नहीं होता है, लेकिन कुछ देश और राज्य ऐसे हैं कि जहां पर हमको द लगाना पड़ता है। जैसे, जैसे देख लीजिए, जैसे यूके, यूके है, यूके लिखा हुआ है तो यूके के पूर्व हमको द लगाना है। The UK का मतलब होता है the United Kingdom, the UK, the Punjab, ये राज्य है भारत का, द पंजाब, द लगा हुआ है। The USA, United States of America, the लगा हुआ है। कुछ देश और राज्य ऐसे होते हैं जिनके पूर्व द का प्रयोग होता है, जैसे the United Kingdom, the Punjab, the USA, या लिख सकते हैं the USSR, the UNO, the UNO. कुछ देश और राज्य ऐसे होते हैं जिनके पूर्व हम द का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट बिंदु देखिए, नेक्स्ट टॉपिक देखिए कि प्रॉपर नाउन के पूर्व यदि एडजेक्टिव लगा हो, ध्यान से सुनिएगा, प्रॉपर नाउन के पूर्व यदि एडजेक्टिव लगा हो तो नाउन को विशेष बताने के अर्थ में द का प्रयोग होता है। फिर से समझिए, प्रॉपर नाउन के पूर्व यदि एडजेक्टिव लगा हो तो नाउन को विशेष बनाने के अर्थ में हम द का प्रयोग करते हैं। जैसे, जैसे क्या लिखा है, अकबर, अकबर लिखा है। अकबर के पहले हमने लिख दिया ग्रेट, फिर लगा दिया द। इसका मतलब यह हुआ किसी प्रॉपर नाउन के पूर्व यदि एडजेक्टिव लगा हो तो उस प्रॉपर नाउन को विशेष बनाने के अर्थ में द का प्रयोग होता है। यदि किसी प्रॉपर नाउन के पूर्व एडजेक्टिव लगा हो तो उस प्रॉपर नाउन को विशेष बनाने के लिए द का प्रयोग होता है। जैसे the great Akbar मतलब अकबर महान, the great Alexander Sikandar महान, the immortal कलाम अमर कलाम। आप ऐसे भी लिख सकते हैं इसको, Akbar the great, Alexander the great, comma लगाइए, अकबर, अकबर the great. इस तरह भी लिख सकते हैं आप, Akbar the great, Alexander the great, Kalam the immortal, इस तरह भी लिखा जा सकता है। इस प्रकार, इस प्रकार ये पांच बिंदुओं को मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप समझाया है। जहां तक मेरा समझ है कि आप लोग समझ गए होंगे, जहां तक मेरा कहना है कि आप लोग समझ गए होंगे। अगले टॉपिक में, अगले टॉपिक में, अगले वीडियो में इसी से रिलेटेड दो चार नियम और बचे हुए हैं, उसको हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। That's all, to be continued.